नमस्कार दोस्तों। दोस्तों, मैं नवीन कुमार अपने चैनल लैंग्वेज ऑफ planets में आपका स्वागत करता हूँ। दोस्तों, देवगुरु बृहस्पति के वक्रीय काल को लेकर अपने पिछले वीडियो में हम बात कर चुके हैं मकर लग्न तक। आज हम बात करेंगे कुंभ लग्न के जातकों पर इस वक्रीय काल का क्या प्रभाव होगा और किस तरह के हालातों से कुंभ लग्न वाले लोगों को दो चार होना पड़ सकता है। दोस्तों, यदि कुंभ लग्न के बारे में बात करें तो कुंभ लग्न शनि से संचालित लग्न है। शनि इस लग्न के स्वामी हैं। कुंभ राशि शनि की मूल त्रिकोण राशि है और कालपुरुष कुंडली के अंदर कुंभ राशि लाभ स्थान की राशि, लाभ स्थान के स्वामी कहे जाते हैं शनि। दोस्तों, कुंभ लग्न के अनुसार देवगुरु बृहस्पति कुंडली के ग्यारहवें भाव के लाभ स्थान के और कुंडली के धन स्थान के स्वामी होकर वर्तमान में गोचर कर रहे हैं कुंडली के चौथे भाव में, वृष राशि में। जब से देवगुरु बृहस्पति का गोचर कुंडली के चौथे भाव में शुरू हुआ है, तब से लगातार कुंभ लग्न वाले जातकों की मेहनत काफी बढ़ गई है और काफी देर देर तक उन्हें मेहनत, अर्थात पूरे दिन शरीर को थका देने वाली, मन को थका देने वाली, दिमाग को थका देने वाली मेहनत करनी पड़ रही है कुंभ लग्न वाले जातकों को। लेकिन एक प्रॉपर जो रिजल्ट उनके मन की इच्छा के अनुसार मिलना चाहिए, वो अभी तक उन्हें मिलता हुआ दिखाई नहीं दिया है। यदि बात करें कुंडली के चौथे भाव में देवगुरु बृहस्पति के गोचर को लेकर, तो ये तय है कि शुक्र की राशि में कुंभ लग्न के चौथे भाव में देवगुरु बृहस्पति जब गोचर करते हैं तो डेफिनेटली जातक के सुखों में कुछ हद तक कमी देखने को मिलती है। जातक को कहीं ना कहीं अनकंफर्टेबल फील होता है। लेकिन जातक जितने भी अपने कार्यक्षेत्र में काम करता है, उस काम के दूरगामी परिणाम बहुत शानदार होते हैं। यदि हम वर्तमान की बात करें तो शनि भी जो कुंभ लग्न के स्वामी हैं, वो भी वक्रीय स्थिति में हैं और देवगुरु बृहस्पति 9 अक्टूबर से वक्रीय होने जा रहे हैं।
लाभ स्थान और धन स्थान के स्वामी का चौथे भाव में वक्रीय हो जाना और लग्न के स्वामी का पहले से ही वक्रीय स्थिति में होना यह स्पष्ट संकेत देता है कि इस दौरान कार्यक्षेत्र में, यानी जितने समय तक देवगुरु बृहस्पति वक्रीय रहने वाले हैं, कुंभ लग्न के जातकों को अपने काम में लापरवाही से बचना होगा। किसी भी प्रकार की लापरवाही इनकी इमेज को खराब करेगी, इनका आर्थिक नुकसान कराएगी। पिछले समय में जो भी कुंभ लग्न वाले जातकों ने मेहनत की है पिछले सात आठ महीने में या पिछले दस महीने में, उसका रिजल्ट मिलने का समय इस दौरान हो सकता है कि इस समय के दौरान, इस वक्रीय काल के दौरान 9 अक्टूबर से 4 फरवरी के बीच में इन्हें उस मेहनत का एक अच्छा प्रतिफल देख ले, देख, देखने को मिले। दोस्तों, किसी भी नए प्रोजेक्ट पर यदि आप काम करने को सोच रहे हैं कुंभ लग्न वाले जातक, तो निश्चित तौर से कर सकते हैं, लेकिन अच्छी तरह से उस चीज़ के बारे में, उस काम के बारे में जानने और समझने के बाद आपको प्रयासों को भी उसी स्तर तक बढ़ाना होगा जिस स्तर तक आप लाभ की उम्मीद लगाकर बैठे हैं। दोस्तों, जितने भी कुंभ लग्न वाले जातक हैं उन्हें इस बात का इस वक्रीय काल के दौरान विशेष ध्यान रखना चाहिए कि उन्हें किसी भी सबॉर्डिनेशन में काम करने वाले व्यक्ति के भरोसे ज़्यादा नहीं रहना चाहिए, अपने आंख कान खुले रखने चाहिए। किसी की भी कही सुनी बात पर भरोसा करने से संबंध बिगड़ेंगे, काम में नुकसान होगा, आर्थिक नुकसान होगा और इमेज खराब होगी। इसलिए यदि आप अपने घर में, अपने परिवार में, अपने किसी भी वाहन या ज़मीन से खरीद से संबंधित कोई काम कर रहे हैं, अपने घर में किसी से कोई बात कर रहे हैं, अपने कारोबार में, कार्यक्षेत्र में किसी पार्टी से कोई बात कर रहे हैं, तो बात उस बात की गहराई तक उस चीज़ को समझ लें, तब उसका जवाब दें। किसी भी प्रकार का आपका कोई कमिटमेंट खराब होने से आपकी इमेज को दिक्कत आएगी। साथ ही आपकी माताजी के स्वास्थ्य में भी एक अचानक से समस्या देखने को मिल सकती है। पिता के साथ यदि किसी भी प्रकार का वैचारिक मतभेद कुंभ लग्न वाले जातकों का चला आ रहा था तो वो दूर होने की तरफ जाएगा, लेकिन आपको पिता के साथ यदि आप अपना कोई काम करते हैं तो ज़्यादा अपनी मनमानी करने से बचें और उनकी बात को तवज्जो दें, उनकी बात को महत्व दें।
दोस्तों, जिन भी कुंभ लग्न वाले जातकों को उनकी पुश्तैनी प्रॉपर्टी प्राप्त होने का इंतजार था, उनकी ये इच्छा 4 फरवरी से पहले पूरी हो सकती है। देवगुरु बृहस्पति जब कुंडली के चौथे भाव में गोचर करते हैं तो उनकी पंचम दृष्टि कुंडली के आठवें भाव पर पड़ती है। यहाँ अचानक से इन्हें पैतृक संपत्ति से संबंधित चला आ रहा कोई विवाद निपट जाने के कारण आर्थिक लाभ की स्थिति बन सकती है। कुंभ लग्न वाले जातकों को अपने पराक्रम को यथावत बनाकर रखने की आवश्यकता होगी। किसी भी प्रकार से कोई आलस या लापरवाही नुकसान देने की स्थिति बनाएंगे। आपके सीनियर्स आपकी गलती को पकड़ सकते हैं, इस दौरान आपको सचेत रहने की आवश्यकता है। जितने भी कुंभ लग्न के जातक विदेशों से या दूर दूर के स्थानों से जुड़कर कोई कारोबार करते हैं या बाहर के स्थानों में नौकरी करते हैं, तो जो लोग बाहर रह करके नौकरी कर रहे हैं कुंभ लग्न के जातक, उन्हें इस दौरान अच्छे लाभ मिलते दिखाई देंगे। लेकिन जो लोग कारोबार कर रहे हैं या जो लोग किसी भी प्रकार से अपने देश में रहकर और बाहर से काम कर रहे हैं, विदेशों के जरिए जुड़कर काम कर रहे हैं, उन्हें इस दौरान अपने आर्थिक लेन देन पर थोड़ा ध्यान देने की आवश्यकता होगी। किसी पर किया गया अति विश्वास नुकसान का कारण बन सकता है। दोस्तों, कुंभ लग्न वाले जातकों के लिए यदि बात की जाए तो ये समय थोड़ा सावधानी के साथ अपने काम को अंजाम देने का है। आलस्य की प्रवृत्ति को त्यागना होगा, लापरवाही से बचना होगा और अपने गुस्से की प्रवृत्ति पर नियंत्रण रखना होगा। विशेषकर अपने कार्यक्षेत्र में, विशेषकर अपने परिजनों के साथ, मित्रों के साथ और अपने बड़ों के साथ। आध्यात्मिक क्रियाकलापों को रग, रेगुलर तरीके से जारी रखने का प्रयास करें। जो भी आप अपने इष्ट की सेवा पूजा रेगुलर तरीके से करते हैं, आप उसे जारी रखें। यदि 9 अक्टूबर के बाद कुंभ लग्न वाले किसी भी जातक को कोई शारीरिक तकलीफ अचानक से सामने आ जाती है तो उन्हें उस तकलीफ से बाहर निकलने का रास्ता भी देवगुरु बृहस्पति की कृपा से मिलेगा और वो निकलेंगे इस तकलीफ से बाहर।
9 अक्टूबर से लेकर 4 फरवरी के बीच में यदि कुंभ लग्न के जातक मेहनत करते हैं और उनके परिणाम आने में कुछ देर लगती है तो जल्दबाजी दिखा ना दिखाएं और जल्दबाजी में कोई भी काम न करें। परिणाम आने में थोड़ा समय लग सकता है, क्योंकि जब भी कोई शक्तिशाली ग्रह वक्रीय होता है तो उसके परिणाम अनिश्चित हो जाते हैं, उसके प्रभाव अनिश्चित हो जाते हैं, उसकी शक्ति, उसकी ऊर्जा कई गुना बढ़ जाती है। दोस्तों, यदि इस कुंभ लग्न के बारे में हम बात करते हैं तो देवगुरु बृहस्पति इनके लिए धन के स्वामी अवश्य हैं, लाभ के स्वामी अवश्य हैं, लेकिन मेहनत तो लग्न को खुद ही करनी होती है। यदि कुंभ लग्न के स्वामी शनि वक्रीय स्थिति में होने के कारण जो भी जातक अपने ऊपर आलस्य का लबादा ओढ़कर बैठे हैं, उन्हें इस समय में आर्थिक नुकसान झेलना पड़ेगा। नौकरी भी बदलनी पड़ सकती है ऐसे लोगों को लापरवाही या आलस के कारण। तो दोस्तों, ज़्यादा से ज़्यादा इस समय का लाभ लेने का प्रयास करें। आपके कार्य क्षेत्र पर वक्रीय देवगुरु बृहस्पति की सीधी दृष्टि पड़ रही है। ये समय देवगुरु बृहस्पति के अनुसार अपने प्रयासों को बढ़ाकर और अच्छे से लाभ ले लेने का है। तो कुंभ लग्न वाले सभी जातकों के लिए हमारी शुभकामनाएं। अगले वीडियो में हम बात करेंगे मीन लग्न वाले जातकों पर देवगुरु के इस वक्रीय काल का क्या प्रभाव होने वाला है इस विषय में। दोस्तों, कुंभ लग्न से जुड़ी ये जानकारी यदि आपको अच्छी लगी हो तो ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों के साथ इसे शेयर करें, वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद दोस्तों।